दोस्तों अगर आपने भी पास्ट में आपका कोई personal loan या फिर credit card settlement किया है तो ये वीडियो को आप ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि SettlementPersonal के बाद भी आप नया loan कैसे ले सकते हो, वो भी अनसिक्योर loan. यहाँ पे मैं एफ डी के अगेंस्ट में या फिर एफ डी के अगेंस्ट में कोई credit card या loan की बात नहीं करूँ, यहाँ पे मैं बात करूँ new fresh unsecure personal loan की बात करूं कि आप कैसे नया loan ले सकते हो। यहाँ पे मैं पूरा प्रोसेस बताऊंगा, कैसे मिलेगा उसका तरीका बताऊंगा, कितने दिन में मिलेगा SettlementPersonal के बाद वो भी बताऊंगा, साथ ही साथ आरबीआई का जो ऑफिशियल गाइडलाइन है उसका भी सबूत दिखाऊंगा। ये सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में देने वाला हूँ, सो वीडियो को स्किप मत करिए, पूरा देखिए तो आपको पूरा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। सो दोस्तों मैं हूं हसन, आप देख रहे हैं you need to know. Video में आगे जाने से पहले रिक्वेस्ट है, चैनल चैनल में अगर आप नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि यहाँ पे जो भी मैं इन्फॉर्मेशन देता हूँ विथ प्रूफ देता हूँ, और साथ ही साथ वीडियो का कंटेंट अगर अच्छा लगता है तो लाइक बटन को जरूर प्रेस करिएगा। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं विस्तार से। दोस्तों हमने देखा है कि कोविड के बाद बहुत सारे लोग जो कि लोग loan रेगुलरली पेमेंट करता था, लेकिन ड्यू टू कोविड उनका फिनेंशियल इशू के चलते बहुत सारे लोगों ने जो है loan अपना SettlementPersonal कर लिया है। तो SettlementPersonal के बाद यूजुअली सबको पता होता है कि अनसिक्योर loan जो मिलने का चांसेस होता है वो बहुत कम हो जाता है। लेकिन दोस्तों हाल ही में आरबीआई ने एक ऑफिशियल जो है डॉक्यूमेंटेशन पेश किया है, जहां पे पूरा SettlementPersonal के बारे में प्रोसेस दिया गया है, और वहां पे यह भी बोला गया है कि SettlementPersonal के बाद भी कस्टमर को नया loan मिल सकता है। अब सबसे पहला सवाल है कि इसका प्रोसेस क्या है। देखिए दोस्तों इसका प्रोसेस जो है ये एज it is same है जो कि प्रीवियस प्रोसेस हुआ करता, मतलब ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन या फिर बैंक विजिट करके आप जैसे loan अप्लाई करते हो वैसे ही loan आप अप्लाई कर सकते हो। आप इसको लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपली जो है आप अपना जो भी के वाई सी डॉक्यूमेंट्स है वो लेके जाके आप ऑनलाइन अप्लाई करिए या फिर ऑफलाइन अप्लाई करिए। करने के बाद जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा उसके हिसाब से आपको loan मिल सकता है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन जो आता है कि मैंने SettlementPersonal तो कर लिया है, लेकिन मुझे कितना दिन वेट करना पड़ेगा तब जाके मैं नया loan के लिए अप्लाई कर सकता हूं। दोस्तों देखिए सबसे पहला आपको मैं बताना चाहूँगा जो एज पर आरबीआई ऑफिशियल जो गाइडलाइन है उसके हिसाब से मिनिमम आपको बारह महीने का इंतज़ार करना पड़ेगा। मतलब अगर आज के डेट में आपने कोई credit card, personal loan या फिर कोई भी अदर loan SettlementPersonal किया है तो आज से लेके बारह महीने तक आप जो है नया loan के लिए आवेदन नहीं कर सकते हो। बारह महीने के बाद ही जो है आप नया loan के लिए आवेदन कर सकते हो। दोस्तों आप में से बोलेंगे कि ऐसा कहाँ लिखा है, आरबीआई का ऑफिशियल गाइडलाइन मुझे दिखाओ। दोस्तों देखिए मैं स्क्रीन पे आपको यहाँ पे शो कर रहा हूँ, यहाँ पे साफ साफ ये चीज़ लिखा है जो मैंने अभी बताया कि बारह महीने का कूलिंग पीरियड के बाद आप नया loan ले सकते हो। और साथ ही साथ दोस्तों इसका जो ऑफिशियल लिंक है वो भी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इसका गाइडलाइन आप खुद से भी रीड कर सकते हो। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मैं एक क्लैरिफिकेशन देना चाहूँगा, वो आप ध्यान से सुनिएगा।
कि जो भी लोन यहाँ पे दिया जाएगा, मतलब जो भी नया लोन कस्टमर के लिए अप्रूव किया जाएगा, ये आरबीआई खुद से तय नहीं करेगा या फिर बैंक को ऐसा नहीं है कि बैंक को ये गाइडलाइन दिया गया मतलब बैंक को देना ही पड़ेगा। जैसे नया लोन अप्रूव करने से पहले बहुत सारा इंटरनल चेकिंग होता है, जैसे आपका डॉक्यूमेंटेशन, आपका इनकम प्रूफ, आपका पेमेंट बिहेवियर, सिबिल स्कोर, वैसे ही इस सिनेरियो पे भी आपका सारा प्रीवियस डेटा वगैरह चेक किया जाएगा। एंड जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, इसका जो पॉलिसी होगा, मतलब लोन अप्रूवल पॉलिसी होगा, मतलब सेटलमेंट करने के बाद जो नया लोन के लिए जो पॉलिसी होगा वो टोटली तय करेगा उस बैंक या फिर उस एन बी एफ सी का जो बोर्ड है वो बोर्ड तय करेगा। यहाँ पे अलग अलग बैंक के लिए अलग अलग गाइडलाइन हो सकता है। सो बैंक का बोर्ड ही डिसाइड करेगा कि आपको लोन मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए। ये आरबीआई का नोटिफिकेशन है। एंड ऑफ the day जो फाइनल डिसीजन होगा वो बोर्ड अप्रूवल पॉलिसी से डिसाइड होगा। सो दोस्तों ये पूरा इन्फॉर्मेशन जो मैं आपको बता रहा हूँ, इसका ऑफिशियल जो लिंक है, आरबीआई का जो गाइडलाइन लिंक है, उसका लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहे वहाँ से भी रीड कर सकते हो। सो दोस्तों I hope दोस्तों आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा होगा। सो दोस्तों हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।